चलिए क्लास को हम लोग बिल्कुल शुरू कर देते हैं और आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। एंड uh, आप लोग मेरे साथ जुड़ चुके हो K V S P G T computer science की प्रिपरेशन के लिए। और आपको चीज़ बता दें uh, कि नोट्स भी हैं जो आपको जल्द ही चैनल के ऊपर जो है मिलने वाले हैं, वो मैं आपको बता दूंगी कि किस तरीके से आपको जो है मिलेंगे, क्योंकि अभी ये सारी चीज़ें इन प्रोसेस चल रही हैं। मॉक टेस्ट मैंने वन दिया था और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है जो आया है। और आप क्या करेंगे, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देंगे, दोस्तों के साथ में शेयर करेंगे, क्योंकि हम अपना पार्ट है जो निभा रहे हैं बड़ी ईमानदारी के साथ में, और आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप भी ये पार्ट है जो बिल्कुल बखूबी निभाएंगे और दोस्तों के साथ में इस चैनल को शेयर करेंगे जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में कंप्यूटर साइंस पढ़ रहे हैं या फिर जो पाइथन पढ़ रहे हैं या फिर जो KVS की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, उनके साथ में। एंड तो चलो स्टार्ट करते हैं अपनी इस क्लास को। ओके यस, अब देखिए बात आती है कि if the value of I is I, okay, so mean to say that कि अगर आई में एक वैल्यू है ये, तो क्या हम इसको ऐसे मैच करेंगे तो आउटपुट क्या आएगा? तो आप ये पूछ रहे हो कि इन दोनों का आउटपुट क्या होगा बेसिकली, इसका और इसका, ठीक है। देखिए आई के अंदर क्या है, यही वैल्यू है, आप उसको कंपेयर कर रहे हो उसी के साथ में, तो the output will be true, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं तो आपके पास में क्या है, एक डिक्शनरी है, सुपर डुपर कूल। फिर आप डिक्शनरी की जो की है ना, कौन सी, डी एस, उसको अपडेट कर रहे हो, तो मतलब इस लाइन के बाद में क्या चीज़ हो जाएगी, तो आप ध्यान से सुनिए। बुक शेल्फ के अंदर आपके पास में आएगा जावा, सी प्लस प्लस, डी एस, और डी एस में आ गया है चार, तो मतलब पुराना डेटा नए डेटा से अपडेट हो जाएगा। अब आप एक फंक्शन रन करते हो एंड फंक्शन कहाँ पर चलेगा, जब आपका ये लूप चल रहा होगा, तो आई की वैल्यू क्या है, पहले देखो आई के अंदर क्या है, आई के अंदर पहले आएगा जावा, फिर आएगा सी प्लस प्लस, फिर आएगा डेटा स्ट्रक्चर यानी कि डी एस। इन तीनों को हम इरेज कर दें, पता चल गया आई के अंदर क्या आएगा, ठीक है। तो अब आई के अंदर सबसे पहले आता है जावा, तो आप जावा को लेकर के गए इस फंक्शन के अंदर, ग्लोबल एस किया आपने, ठीक है, एस हमारे पास में एक स्ट्रिंग है। अब आप क्या करते हो, बुक शेल्फ, ठीक है, तो बुक शेल्फ यानी कि हमारा ये, इसके अंदर आपके पास में क्या चीज़ आएगी, इसके अंदर आपके पास में आएगा जावा, ठीक है। तो अब आप क्या करते हो, एस के अंदर जो कि हमारी ये वाली है, इसके अंदर आप आई को जोड़ देते हो, ठीक है, तो उसके अंदर आपके पास में जावा ही जुड़ जाएगा। इसमें बस कंफ्यूज किया गया और कुछ नहीं है कि आप यहाँ से वैल्यू भेज रहे हो और फिर आई के अंदर वैल्यू रिप्लेस हो रही है, ठीक है, और कुछ भी नहीं है, जस्ट कंफ्यूज किया गया है, ठीक है। फिर आप वापस से जब आई की वैल्यू के अंदर आओगे तो आपको सी प्लस प्लस मिलेगा, आप सी प्लस प्लस लेके गए तो अभी ग्लोबल एस ही है, आ, हमारी जो भी चेंज होगा वो उस, उस हमारी जो स्ट्रिंग है उसके अंदर होगा। सॉरी ये मैंने गलत बना दिया।
तो इसमें हमें जावा आ जाना चाहिए इस एस के अंदर, ठीक है। हाँ, तो अब आई है, आई के अंदर क्या आएगा, उसके बाद में सी प्लस प्लस आएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर इफ़ ना भी लगाते तो भी यही हो रहा होता। अब आई साथ में जुड़ जाएगा, तो जावा के साथ में क्या जुड़ गया, सी प्लस प्लस, ठीक है। उसके बाद में क्या चीज़ होती है, आई, आई के अंदर क्या आ रहा है, आ, पहले यहीं से कर लेते हैं। आई के अंदर, इसके अंदर क्या आएगा, डी एस, यहाँ से तुम लेकर के गए, ग्लोबल एस है, और फिर इस आई के अंदर डी एस आ रहा है, ठीक है। मैंने कहा ना कंफ्यूज किया जा रहा है बस फालतू में। उसके बाद आ, आपके पास ऑलरेडी क्या पड़ा हुआ है, जावा सी प्लस प्लस, उसके साथ में आपके पास डी एस जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें आपके पास में जुड़ी, इस स्ट्रिंग के अंदर आई, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, इस स्ट्रिंग को यहाँ पर प्रिंट करा रहे हो, तो आपके पास में क्या प्रिंट होगा, जो अभी आपके पास में है, ये पूरी की पूरी आपकी स्ट्रिंग डिस्प्ले हो जाएगी, ठीक है। तो हमारा आउटपुट ये आएगा, राइट। इनमें से और कुछ भी आपका आउटपुट नौ ही हो सकता। बस इसमें एक चीज़ कंफ्यूज की गई है कि यहाँ आई आपको भेजा जा रहा है और फिर आई को भी सेम वैल्यू से अपडेट किया जा रहा है, ठीक है। तो मतलब कहने का कि अगर आप ये इफ़ ना भी लगाते तो भी आउटपुट सेम ही आता, ठीक है। ओके, अब कहता है कि which output lines of the following program will print the same result. कौन से वाला सेम रिजल्ट? आ, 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 मतलब ऐसा है कि ये आपके पास में एक ट्यूपल है, अब इनमें से कौन कौन है जिससे आपको सेम ही आउटपुट है जो डिस्प्ले हो रहा होगा। तो ठीक है, पहले देखते हैं कि पहले वाले से क्या डिस्प्ले होगा। आ, ये ज़ीरो है, ये वन है, ये two three four five six seven eight और माइनस वन, ठीक है, minus one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है। आप शुरू कहाँ से हुए, पाँच से, तो अपने पेन चेंज कर लेते हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो यानी कि आप यहाँ से स्टार्ट हुए, तो ये लेफ्ट साइड से राइट कहाँ है, यहाँ तक जाना है। तो आपको पता है कि हम यहाँ तक नहीं जाएंगे, उससे ठीक एक पहले रुक जाएंगे। तो आपके पास में क्या आएगा, हैश वन के अंदर सिक्सटी, सेवेंटी और एट्टी, ये ट्यूपल में आंसर आएगा, ठीक है। अब इसको इरेज कर दें, ठीक है, क्योंकि पहले का आंसर आ गया। अब अपने इसका आंसर देखते हैं, तो इसके अंदर क्या आ रहा होगा, अगर हैश टू की बात करें, ये वन है, ये टू है, तो टू के अंदर आपके पास आएगा क्या, सिक्सटी, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी कि आप पाँच से शुरू हुए, यानी कि आप यहाँ से शुरू हुए और आप लास्ट तक गए, तो इससे आंसर आएगा आपको सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी और नाइन्टी, ठीक है, ठीक है जी। अब उसके बाद में आपके पास में ये है माइनस चार, वेयर is minus four, ये रहा। तो आप चलते हो आठ तक, आठ तक नहीं, यहीं तक चलना है, एक पहले तक। तो आपके पास में ये थ्री था, सॉरी ये आपके पास फोर है, तो आपके पास में आंसर आएगा सिक्सटी, सेवेंटी, एट्टी, ठीक है। तो बस इतना सा। तो अब आपके पास इन दोनों में क्या आ रहा है, सेम आउटपुट आ रहा है। तो अगर हम देखें एक और चार कहाँ पर है आपके पास में, ये रहा, तो हमारे पास सेम आउटपुट आ रहा है इन दोनों के अंदर, राइट। इसको अपने एक बार प्रिंट भी करा करके देख लेते हैं। यस, इसको कॉपी किया, इसको प्रिंट किया, ठीक है। हाँ देखो ऑप्शन आपका एक सही है, सुपर कूल है, लेकिन आ, कहने का मतलब है कि बाकी ऑप्शन के आउटपुट भी हैं जो आपको पता होने चाहिए। तो फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग हम सारे ही डिस्प्ले करा लेते हैं। तो अब देखिए आपके पास में क्या क्या आउटपुट आ रहा है। तो पहले से और लास्ट वाले से सेम आ रहा है, बीच में हमारा 60 था और इससे 90 है ना। तो आपको बाकी सबके आउटपुट भी हैं जो बेसिकली पता होने चाहिए, ठीक है, ओके, क्योंकि this is called real learning. आगे वाले किस्से में <laughs> चलते हैं। आगे वाला किस्सा आपको यहाँ पर सिर्फ इतनी सी बात कह रहा है कि आप कि P की वैल्यू में कितना है दो, Q की वैल्यू में कितना है माइनस चार, ठीक है। तो ये आपने यहाँ पर भेजा, this is two and this is minus four, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, आप डिलीट कर रहे हो। एक चीज़ अगर आपको याद हो तो वो याद ऐसे करानी है कि ट्यूपल जो हमारा है ना वो क्या है, इम्यूटेबल है, आप उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते हो। तो आप यहाँ सर क्या करने की कोशिश कर रहे हो, ट्यूपल को डिलीट कर रहे हो, नहीं, तो आपको एरर आ जाएगी। अब मैं आपको यहाँ पर एक सवाल देती हूँ कि मान लीजिए ये एक ट्यूपल ना होकर के एक लिस्ट होता, एक ट्यूपल ना होकर के एक लिस्ट होता, तब आपका आउटपुट क्या आता? तो ये चीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे। आगे वाले किस्से पर चलते हैं। तो किस्सा कहता है कि आपके पास में एक स्ट्रिंग है, हमने कहा ठीक है। अब ये कहता है कि आप क्या करिए, आप ये डबल टिक टिक है ना, इसको भेजिए यहाँ पर, ठीक है। अब आप स्प्लिट कर रहे हो, ठीक है। अब बात को ध्यान से सुनिए, इस क्वेश्चन को अपने रन करते हैं, ठीक है। हाँ, फिर हम एक आंसर तक है जो बेसिकली पहुंचेंगे, ठीक है। कॉपी किया एंड पेस्ट किया, इसको समझो, इसकी जड़ तक पहुंचो इस प्रश्न की क्या है, क्योंकि इसके लिए आपका स्प्लिट का कंसेप्ट क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। खैर वो अभी बीती हुई क्लासेस में हमने काफ़ी बार डिस्कस कर लिया है, है ना। तो देखिए पहली चीज़ मैं क्या करती हूँ, इसमें दो को हटाती हूँ। क्या करती हूँ मैं, दो को हटाती हूँ, ठीक है। अब देखिए क्या चीज़ होगी, स्प्लिट क्या करेगा बेसिकली बाय डिफ़ॉल्ट ये स्पेस से स्प्लिटिंग कर देगा। मान लीजिए हमने यहाँ पर स्पेस भी हटा दिया, मतलब ये एफ भी हटा दिया एक बार के लिए, मतलब ये कॉलन हटा दिए, और अब क्या करेगा वो स्पेस से स्प्लिटिंग करेगा। अब उसको कहाँ स्पेस दिखाई दे रहा है, यहाँ तक नहीं दिखाई दे रहा, तो ये स्पेस बनेगा क्या, कॉमा, फिर ये स्पेस बनेगा कॉमा, तो यानी कि एक लिस्ट में आंसर आएगा और आपके पास में 0, 1 और 2, तो ये तीन एलिमेंट उसके हो जाएंगे। तो कुछ इस कदर इस प्रकार से। अब कंट्रोल जेड करते हैं और यहाँ पर एफ लेके आते हैं। अब डबल कॉलन कहाँ पर है, एक तो यहाँ पर है और एक यहाँ पर है और कहीं नहीं है। तो अब क्या होगा, एक ये हमारा क्या बनेगा कॉमा और एक ये हमारा बनेगा कॉमा, मतलब हमारी लिस्ट के अंदर फिर से तीन एलिमेंट होंगे, 2014, 13 और ये पीछे बचा हुआ सारा पोर्शन। अब कंट्रोल जेड करते हैं एक बार और फिर इसको रन करते हैं, तो आपको आंसर किस में आया, लिस्ट के अंदर आया, ठीक है, 2014, 13 और ये। अब आप यहाँ पर करते हो कॉमा 2, तो कहने का मतलब है कि सिर्फ दो ही स्प्लिटिंग होगी, तो वैसे भी उसके अंदर दो ही हो रही हैं, तो मतलब आपको सेम आउटपुट आएगा। यस, ऐसे केस में भी आपको सेम आउटपुट आएगा। इसका आउटपुट तब अलग होता कि मान लीजिए मैं यहाँ पर डबल कॉलन कर देती तो फिर उसका कोई असर नहीं होता, क्योंकि आपने कहा कि मुझे दो ही स्प्लिटिंग मतलब दो ही कॉमा आएंगे। अब ये तीसरे वाले पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब ये फर्क तब पड़ता अगर मैं यहाँ पर दो की जगह कुछ भी नहीं लिखती, तो क्या होता, तो मेरा ये भी एक अलग एलिमेंट मेरी लिस्ट का बन जाता, ठीक है। अब देखो 12 के बाद वाला, क्योंकि आपने यहाँ पर भी ये डबल कॉलन लिखा है, समझ में आई चीज़। स्प्लिट पहले आपको समझना ज़रूरी है कि स्प्लिट बाय डिफ़ॉल्ट जो है स्पेस से स्प्लिटिंग कर देगा, ठीक है। Okay, super duper cool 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 cool. अब हमारा आंसर इसमें क्या आ रहा था, खैर अगर हम इसको खुद देखें तो अगर हम अपने आउटपुट को देखें तो हमारे पास में यहाँ पर कॉमा है, यहाँ पर कॉमा है, ठीक है, तो यहाँ पर कॉमा और यहाँ पर कॉमा, ठीक है, बाकी हमारा सही है, गलत है, गलत है, बिल्कुल देखते से ही गलत है, और ये भी हमें सही ही लग रहा है क्योंकि यहाँ कॉमा है, यहाँ कॉमा है और दोनों सही हैं। I think हमने बाय बाय मिस्टेक इसको लिख दिया होगा, तो मुझे एक बार इसको सही करने दो। आ, मान लीजिए अपने क्या करते हैं, अब इसको ऐसा बना देते हैं, ठीक है, राइट। तो अब हमारा ये वाला आंसर है जो बिल्कुल रह गया, तो मैं इसको आपको कर देती हूँ। और ये आपको स्लाइड है जो कहाँ पर मिलेगी बेसिकली, अच्छा इसमें मैंने ई को सही कर रखा था, ठीक है, क्योंकि वो दोनों आंसर सेम ही है, ठीक है, ओके। अब ये स्लाइड आपको कहाँ पर मिलेगी, ये आपको अनअकैडमी की मेरे जो है FREE Classes, तो उसके अंदर मैंने ये क्लास को पढ़ा रखा है, तो आप वहाँ से जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, क्योंकि जब आप कोई भी फ्री क्लास एक्सेस करोगे, अगर आप पहली बार अनअकैडमी ऐप को इंस्टॉल करके आए आओगे मेरी क्लास में, तो आपको एक फ्री कोड एंटर करना होगा, which is LALIVE, L A L I V E, L A live, ठीक है। तो ये एक टोटली फ्री कोड है, तो मेरी फ्री क्लासेस को आप एक्सेस कर सकते हो और उन क्लासेस के बाद में उनकी जो पीपीटी है, जो भी स्लाइड से मैंने पढ़ाई हैं चीज़ें, तो वो भी आप वहाँ से इंस्टॉल, सॉरी डाउनलोड है जो कर सकते हो, ठीक है। अब आती है बात आगे वाले क्वेश्चन की, कहता है कि which of the following, which of these function can be use to tell the file's current position. File की करंट पोजीशन।
बतानी है, टेल फंक्शन के थ्रू बता रहे होंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Okay, two roads divergent, passion dot T X T file है, उसके अंदर आपके पास में कुछ डेटा पड़ा हुआ है, ये वाला, ठीक है। अब आप सीक फंक्शन की बात कर रहे हो, आपने फंक्शन को कॉल किया है, डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ पड़ी हैं, ठीक है। तो आप करते हो सीक एफ, एफ के अंदर आता है माइनस दो एंड दो। अब आपको ये चीज़ पता है कि यहाँ पर जो वैल्यू है वो आपके पास ज़ीरो बाय डिफ़ॉल्ट होगा, एक आएगा तो जहाँ पर हो वहीं पर, दो का मतलब है आप लास्ट में पहुँच जाओगे फाइल के, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप यहाँ पर पहुँच गए, यहाँ पर, है ना। तो अब क्या हो रहा है, आप माइनस टू कर रहे हो, तो माइनस टू का मतलब अब आप यहाँ पर आ गए, तो ये डॉट और ई के बाद में, ठीक है। तो अब आप वहां से दो कैरेक्टर रीड कर रहे हो, तो बचा ही दो कैरेक्टर है, ई और डॉट, कहाँ पर है, वही आपका आंसर है, ठीक है। अगर मान लीजिए मैं इसके अंदर क्या करती, यहाँ पर माइनस थ्री करती, तो अब यहाँ से पहले एक, फिर दो, फिर तीन, तो सी ई, इस केस में आपको आंसर आता, क्योंकि आप कैरेक्टर तो रीड दो ही कर रहे हो ना, ठीक है। पीछे तीन कदम चल रहे हो लेकिन दो कैरेक्टर रीड कर रहे हो ना। ओके, आ सी एस वी फाइल एक टेक्स्ट फाइल ही होती है हमारी सी एस वी फाइल, ठीक है। जब आपको डेटा टेबल की फॉर्म में चाहिए होता है तो सी एस वी की याद आती है, अन्यथा अगर आपको पैराग्राफ में चाहिए तो आप टेक्स्ट फाइल में करेंगे। आ, कहता है कि Python's A B S function return the absolute value of number passed to it. For example A B S is equals to five. ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या चीज़ हो रही है, यहाँ पर इतना है ना, जो ये वाला जो एरिया है इसमें आपको ए बी एस फंक्शन का फंडा समझाया जा रहा है। तो फंडा मैं आपको बताती हूँ। A B S is my favourite function. A B S का काम है कि आपकी नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव में बदलना, ठीक है। आज हमें इसी की ज़रूरत है कि नेगेटिव लोगों को पॉजिटिव में थोड़ा सा चेंज करना। तो अगर आप ए बी एस फंक्शन के अंदर आपने कहा माइनस थ्री पॉइंट what ever, तो ये कोई भी नेगेटिव डेटा होगा, it can be integer, it can be float, तो ये क्या करेगा, आपको जो आंसर प्रोवाइड कराएगा ये पॉजिटिव में कराएगा, ठीक है। ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये ये समझ में आया। अब आपने जस्ट यहाँ पर इसको लिखा है, तो आप क्या कर रहे हो, ए बी एस, वैसे दोबारा लिखने की ज़रूरत नहीं, हम यहीं से सॉल्व कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपका ये सॉल्व होगा, ये क्या होगा दस, तो यहाँ से होगा थ्री माइनस, तो आपके पास में क्या होगा माइनस सात, तो माइनस सात के बाहर ए बी एस लगा हुआ है तो इस सात आंसर आएगा, ठीक है। अब ये कहता है, क्या कहता है कि आपने इसको सॉल्व करना है, तो पहले ये सॉल्व होगा, तो ये क्या आएगा टेन पॉइंट फाइव, क्योंकि ए बी एस है तो उसकी वजह से पॉजिटिव होगा। अब आप क्या कर रहे हो थ्री पॉइंट टू, ठीक है, तो पाँच में से दो गया तो तीन, दस में से तीन गया तो सात, तो माइनस सेवन पॉइंट थ्री, ठीक है। तो मतलब इससे जो आंसर आया वो माइनस सेवन पॉइंट थ्री आया, ठीक है। अब आप फ्लोर डिवीजन कर रहे हो, फ्लोर मतलब डाउन की वैल्यू, नीचे वाली वैल्यू, तो अगर माइनस सात पॉइंट थ्री से डाउन में आएंगे तो पहली मुलाकात किससे होगी, माइनस आठ से, ठीक है। तो हम फ्लोर डाउन की वैल्यू माइनस आठ की बात कर रहे हैं, ऊपर होता तो हम माइनस सात की बात कर रहे होते, ठीक है, अगर मतलब यहाँ पर वो होता सील फंक्शन होता तो, ठीक है। अब चलते हैं आगे, हम्म, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और क्वेश्चन कहता है कि which of the following lines of the following which output lines of the following program will print the same result. बड़ा ही टाइम टेकर क्वेश्चन है, हाँ चलिए करना तो पड़ेगा। ओके, तो फटाफट से अपने क्या करते हैं, zero one two three four five six seven eight, ठीक है। पेन चेंज करो, चेंज करो, चेंज करो। तो minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight, minus nine, ठीक है। अब फटाफट से फटाफट से फटाफट से दो कहाँ है और पाँच कहाँ है ढूंढो। तो यानी कि इसका मतलब दो, तीन और चार नंबर इंडेक्स की वैल्यू ढूंढो कहाँ है। ये है, ये है और ये है, ठीक है। तो थर्टी, फोर्टी एंड फिफ्टी लगा दो फटाफट से, ठीक है, ठीक है। ये तीन कर दिया। अब आपका दो से लेकर के माइनस चार, तो माइनस चार कहाँ पर है, ये रहा। दो कहाँ है, ये रहा। तो आपको किस किस की वैल्यू चाहिए, आपको चाहिए थर्टी, आपको चाहिए फोर्टी, आपको चाहिए फिफ्टी, क्योंकि यहाँ तक नहीं जाना है जो लास्ट में है, है ना, ठीक है, ठीक है। अब फटाफट से लेके आओ माइनस चार से चार तक की वैल्यू। माइनस चार कहाँ है, ये रहा, और चार कहाँ है, ये रहा। तो आप याद रखिए, आप लेफ्ट टू राइट तो खुद ब खुद चले जाएंगे, राइट टू लेफ्ट के लिए आपको नेगेटिव जो है बिल्कुल जो देना पड़ेगा यहाँ पर स्टेप। और दूसरी बात ये भी है कि अगर आप इसमें नेगेटिव स्टेप दे भी देते तो भी ये नहीं डिस्प्ले हो रहा होता, ठीक है, तो भी नहीं, इतनी तो आपके पास में ये चार सिक्सटी डिस्प्ले हो जाता है ना। इसको एक बार चेक करके देखेंगे क्योंकि इसमें आपको ये आंसर आएगा खाली ट्यूपल, ठीक है। हम्म अब आगे वाले की बात करते हैं, दो, दो के अंदर दो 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 दो, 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 ये रहा, और माइनस पाँच ये रहा, माइनस पाँच, बट एक पहले तक चलेगा तो थर्टी एंड फोर्टी, ठीक है। फिर इसकी बात करते हैं तो माइनस सात कहाँ है, इसको इरेज कर देते हैं पहले। माइनस सात कहाँ है, टिकी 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 टिकी, ये रहा, और माइनस सात से माइनस पाँच की तरफ, माइनस पाँच कहाँ है, ये रहा, बट आप यहाँ तक जाओगे तो इसमें भी थर्टी और फोर्टी। तो इसमें ये दोनों आंसर सेम और ये दोनों आंसर सेम कर रहे हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, ए और बी, हाँ ठीक है, और कहीं डी और ई नहीं लिखा हुआ है तो आपका ए ऑप्शन सही होना चाहिए। बाय द वे इसको रन करके देखते हैं एक बार।
ठीक है, तो आपके पास में कुछ इस कदर इस प्रकार से हमारा आंसर है जो डिस्प्ले हुआ। अब बात आती है कि इसमें ऐसा करके देखते हैं, अगर हम इसी इसी को रन करते हैं, ये वाला खाली आया ना आपके पास में ये। अब आप क्या करते हो, इसमें माइनस वन दे देते हो नेगेटिव के लिए, तो हमारे पास सिक्सटी आता है कि नहीं आता है, आता है। ठीक है, तो यानी कि आप लेफ्ट टू राइट तो खुद ब खुद प्लस वन हो सकते हो, जब आपको राइट से लेफ्ट आना होता है तो आपको नेगेटिव स्टेप देना पड़ता है। ठीक है, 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 चलो ये चीज़ें प्रैक्टिस से आएंगी बिल्कुल। ठीक है, हमारा जो है ये स्लाइसिंग का फंडा। ओके, तो बात करते हैं अब अगली चीज़ की। अगली चीज़ कहती है कि आप क्या करो, हमने कहा क्या करें, कहता है कि इसमें से निकालिए, तो आपने निकाला, इसमें टेन पॉइंट फाइव आया पॉजिटिव, तो आपने क्या किया थ्री पॉइंट टू, ये अभी अभी किया नहीं था क्या हमने, थ्री पॉइंट टू, तो पाँच में से दो गया, पाँच है, पाँच में से दो गया तीन, सात, तो आपके पास में क्या है नेगेटिव। अच्छा उस टाइम पर शायद फ्लोर था हमारे पास, है ना, माइनस सेवन पॉइंट थ्री है। तो अब देखो अगर फ्लोर की बात करें तो माइनस आठ है, सील की बात कर रहे हैं तो माइनस सात है, क्योंकि ऊपर की वैल्यू चाहिए ना आपको, और नेगेटिव के केस में ये थोड़ा भारी होता है। ठीक है, ये बड़ी प्रैक्टिस से चीज़ें आई हैं, क्योंकि हमें अमूमन हम अगर पॉजिटिव वैल्यू के साथ में चलते हैं तो वही दिमाग में रहता है, लेकिन आप ये चीज़ दिमाग में अपने रखो कि अगर हम नेगेटिव के केस में चलते हैं तो हम ऐसे चलते हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, ऐसे चलते हैं। ठीक है, तो हमारी जो ऊपर की वैल्यू है, अगर हम माइनस सेवन पॉइंट थ्री से देखें कि हमारा इंटीजर कौन है जिससे मुलाकात होती है, तो हम माइनस सात से मिलेंगे। जब डाउन की वैल्यू छोटे नंबर की बात करेंगे तो माइनस आठ की बात हो रही होगी। ठीक है, ओके, कहता है कि teacher has developed a program to count how many lines start with T in a text thirty three file. Thirty three का क्या मतलब है बाकी देखते हैं, story dot T X T. ठीक है, ओके, तो अब आपका ये फिल इन the blanks के अंदर है, which of the following line you line to be used to complete line number one. Okay fine, आपको ये ढूंढना है कि टी से स्टार्ट होने वाली लाइन है, है ना। ठीक है, how many line start with T. ठीक है, तब आप क्या करोगे, पहले तो ओपन कर लोगे अपनी फाइल को, और बाय डिफ़ॉल्ट मोड are ही होता है। ठीक है, तो अब अपने यहीं पर ही इसको कंप्लीट कर लेते हैं। अब आपने क्या करना, लाइनों के साथ में काम है ना, थोड़ा सा आगे नज़र मार लो। देखिए जब भी आपको ऐसे प्रोग्राम के साथ में डील करना है तो आप क्या करिए, या तो रीड लाइन के साथ में काम करिए या फिर रीड लाइंस के साथ में, क्योंकि लाइन के साथ होगा नहीं, क्योंकि लाइन वाला प्रोग्राम आगे लिखा नहीं हुआ है, तो रीड लाइंस लिखेंगे।
अब ये क्या करेगा, एक लिस्ट में आपका डेटा आ जाएगा। अब उस लिस्ट में पहली लाइन आएगी, उस पहली लाइन का पहला कैरेक्टर आप ये मैच करोगे कि क्या वो टी तो नहीं है, ठीक है। तो जब हम क्लोज करेंगे तो फाइल डॉट क्लोज कर देंगे, राइट। डी आएगा, सॉरी बी आएगा, ओपन, ओपन का ओ बड़ा नहीं होगा, स्मॉल होगा, ये चीज़ ध्यान रखना। देन आपके पास में क्या आएगा, आ, हम रीड लाइंस कर रहे थे, ठीक है। फिर हम लोग क्या कर रहे थे, आ, यहाँ पर एक सेकेंड, इसमें कुछ और चीज़ पूछी है, initialize the variable for count, ठीक है। तो हम जो है इनिशियलाइज तो इसको ज़ीरो से ही करेंगे, क्योंकि जब हमें डब्बे में सेब भरने हैं तो हम पहले डब्बा खाली करेंगे ना, ठीक है, तो ज़ीरो ही कर रहे होंगे। अब कहता है कि वैसे हमने लिखा भी हुआ था वहाँ पर, है ना, choose the correct condition for line number four, ठीक है। तो ये चीज़ हमने कर दी कि आई पहली लाइन का ज़ीरो कैरेक्टर क्या वो टी है कि नहीं है, तो जो भी आएगा वो आपके पास में आंसर होगा। फिर आएगा कंप्लीट करनी लाइन नंबर पाँच, तो आप क्लोज कर रहे होंगे अपनी फाइल को, ठीक है। नेक्स्ट कहता है कि which access mode to be used in line number one to open the file, ठीक है। पहले कहानी पढ़ लेते हैं। कहता है कि Kum dot Anisha wants to develop a program to count the number of me and my word, ठीक है। आपकी पूरी फाइल के अंदर मी और my word कहाँ पर है, तो वर्ड वाली जब भी काम करने होते हैं ना तो हम रीड यूज़ कर रहे होते हैं, आपको पता होगा, और स्प्लिट यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हम इसका यूज़ है जो बेसिकली करेंगे। अब बात कहानी इतनी कहती है कि आप क्या करो, इसमें आप आर मोड में फाइल को ओपन कर लो, क्योंकि आपने कुछ चेंज वेंज करना नहीं है। अब आप क्या करोगे, अपनी फाइल, तो एफ लिखोगे यहाँ पर, फाइल डॉट रीड, स्प्लिट करोगे, क्योंकि आपको पूरी फाइल आपके जो है एक एक कैरेक्टर करके इस एन में आ जाएगी। अब फाइल को आपको क्या करना है, लिस्ट में बदलना है, तो उसके सारे वर्ड्स आपकी लिस्ट के अंदर आ जाएंगे। फिर आप क्या कर रहे होंगे आ, कि जैसे अगर एक्स की बात करेंगे तो उसमें पहला वर्ड आएगा आपकी लिस्ट के अंदर का, ठीक है। तो उस पहले वर्ड को हम मैच करेंगे कि क्या आपका जो एक्स है क्या वो बराबर है किसके, मी के, है ना, और क्या वो एक्स बराबर है किसके, माई के। तो ये दोनों चीज़ें हम लोग अलग अलग चेक कर रहे होंगे। एंड अब इस, इसको करते हैं, पहले आर मोड हो गया, फिर लाइन नंबर टू में एफ आएगा, छोटा एफ मतलब, फिर लाइन नंबर थ्री में स्प्लिट फंक्शन कर रहे होंगे, ठीक है। अब हम क्या कर रहे होंगे कि एक्स हमारा मी है या माई है, बट हम बीच में हाँ और ही यूज़ करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली और यूज़ करने के पीछे का फंडा क्या है कि अगर आप एंड लगा दोगे तो एक टाइम पर तो एक ही डेटा होगा ना इसके अंदर, है ना। Which function is use to complete line number पाँच, तो हम क्लोज फंक्शन के थ्रू, क्लोज का सी छोटा आएगा याद रखना, ठीक है, ओके।
नेक्स्ट चीज़ हमें कहता है कि Rahul is trying to perform write the data to a text file, he is not sure of commands to be used, hence partially he could write the program, help him to complete the program. ठीक है, उसे कुछ डेटा राइट करना है, टिकी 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 कुछ लिखा उसने, तो मतलब एक तरीके से तीन लाइनें हैं, पहली लाइन, दूसरी लाइन और तीसरी लाइन, ठीक है। तो जो आप एक साथ राइट करना चाहते हो, तब आपको एक चीज़ बता दें कि अगर आपको डेटा राइट करना है तो ऑफकोर्स आप डब्ल्यू मोड में फाइल ओपन करेंगे एंड आपके पास में राइट लाइन और राइट लाइंस और राइट फंक्शन है, तो आप क्या करेंगे, राइट लाइंस फंक्शन को कॉल करेंगे। अब जैसे ही आपका डेटा राइट हो जाता है, बंद कर दो फाइल को, ओपन करो दोबारा से आर मोड के अंदर, नहीं आर मोड में नहीं करना है। अब कहता है कि opening file to add new data, ठीक है, दोबारा ओपन करोगे कुछ लिखने के लिए, तो फिर से हम डब्ल्यू में करेंगे क्योंकि राइट लिखा हुआ है ना, ठीक है। अब हमने न्यू लाइन राइट कर दी और ठीक है, यहाँ पर तुम राइट लिख लो या राइट लाइन लिख लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब दोबारा आर से ओपन करोगे फाइल को, ठीक है। अब एक बार चेक करें तो हमने डब्ल्यू मोड में फाइल को ओपन किया, ठीक है। उसके बाद में राइट लाइंस का करेंगे क्योंकि राइट लाइंस में आप लिस्ट में लपेट करके, आप ट्यूपल में लपेट करके, डिक्शनरी में लपेट करके डेटा भेज सकते हो, ठीक है। और लाइन नंबर थ्री कहाँ है, ये रही, तो इसमें फिर से हम डब्ल्यू मोड की बात करेंगे, नहीं इसमें ए मोड के अंदर ना कर दें हम, क्योंकि पुराना डेटा डिलीट नहीं होगा। हाँ बिल्कुल ए मोड के अंदर, क्योंकि क्या होगा कि ये वाला डेटा आपका डिलीट नहीं हो जाएगा अगर आप इसको दोबारा डब्ल्यू मोड में करेंगे तो, है ना, तो ए मोड करेंगे। Thank God option के अंदर दिख गया, है ना। हाँ, अब कहता है कि आप यहाँ पर देखिए राइट लाइंस कर लो या राइट कर लो, अगर लाइंस होता तो वो भी मेरा आंसर हो, हो रहा होता, तो मैं राइट लाइंस भी कर सकती थी, राइट भी कर सकती थी, क्योंकि इसमें स्ट्रिंग में भी डेटा जाता है, ठीक है। बट एक्चुअली में अगर बात करें तो आपकी टेक्स्ट में स्ट्रिंग में ही डेटा डंप हो रहा होता है, ठीक है। बस वो आप लिस्ट की फॉर्म में भेज रहे हो राइट लाइंस के अंदर, कभी डिक्शनरी की फॉर्म में, ठीक है। ओके, फिर आप क्या करते हो, आर मोड में ओपन करोगे फाइल को एंड that's it. तो ये हमारी आज की क्लास थी जिसके अंदर हमने आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन कराए जो कि मिक्सअप थे पाइथन के साथ में। एंड तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much और yes do subscribe the channel, ठीक है। सो चलिए फिर bye bye and God bless you.